दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताने वाला हूँ जो ना केवल आज के समय में आपकी इम्यूनिटी पावर, आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने का कार्य करेगा, बल्कि यह नुस्खा आपके शारीरिक बल, आपके शक्ति, आपके पौरुषत्व में भी वृद्धि करने का समान रूप से लाभकारी कार्य करेगा। और सबसे खास बात जो मुझे इस नुस्खे की लगती है कि कोई भी इसका प्रयोग करके लाभ की प्राप्ति कर सकता है, परंतु मधुमेह से पीड़ित रोगियों के लिए यह किसी वरदान से कम नहीं है। जी हाँ, इतने सारे लाभ मात्र एक ही नुस्खे से आपको प्राप्त होते हुए दिखाई देंगे। तो चलिए बिना देरी किए जानते हैं और अधिक विस्तार के साथ। नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.Robin Sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। चलिए बिना देर किए सबसे पहले जान लेते हैं इस नुस्खे में प्रयुक्त होने वाले प्रमुख घटक द्रव्यों के बारे में, तत्पश्चात उसके लाभ से भी मैं आपको परिचित करवाऊंगा। साथ ही साथ प्रयोग विधि व अन्य सावधानियों के विषय में भी हम अंत में बात करेंगे। दोस्तों, इस नुस्खे में प्रयोग किए जाने वाला सबसे पहला घटक द्रव्य है शिलाजीत, जो आपको दो भाग की मात्रा में लेना है। शिलाजीत, जिसे आप आयुर्वेद का मल्टीविटामिन भी कह सकते हैं, इसका प्रयोग आपको आवश्यक घटक द्रव्य जिसकी आपके शरीर को सर्वाधिक आवश्यकता होती है रोजमर्रा के कार्यों के लिए, वह प्रदान करेगा। साथ ही साथ शिलाजीत अपने आप में शक्तिवर्धक, स्टैमिना को बढ़ाने वाले गुण के चलते जग प्रसिद्ध है ही। इन सब के अलावा शिलाजीत में पाए जाने वाला फुल्विक एसिड बहुत ही अच्छी श्रेणी का एंटीऑक्सीडेंट होता है। यह सभी गुण न केवल आपकी शक्ति में, आपके पौरुषत्व में वृद्धि करेंगे, बल्कि आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाने का, उसे सुधारने का यह कार्य करेंगे। और आज के समय में इसकी हमें सबसे अधिक आवश्यकता है। इसके अलावा मधुमेह के रोगियों के लिए शिलाजीत के लाभ किसी से छुपे हुए नहीं हैं। सबसे अधिक लाभ पहुंचाने वाली जो औषधियां हैं मधुमेह के रोगियों के लिए, उसमें शिलाजीत सबसे प्रमुख औषधियों में से एक है। वहीं इस नुस्खे का दूसरा घटक द्रव्य है अश्वगंधा, जिसे आपको 20 भाग की मात्रा में लेना है। अश्वगंधा को आयुष मंत्रालय खुद इम्यूनिटी पावर बढ़ाने के लिए प्रयोग करने की सलाह देता है। आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने का यह कार्य करता है। साथ ही साथ शारीरिक रूप से चुस्ती फुर्ती और बल में यह वृद्धि करता है। इसके अलावा अश्वगंधा के प्रयोग की जो सबसे विशेष बात मुझे लगती है वो है मानसिक तौर पर भी अश्वगंधा का प्रयोग विशेष लाभदायी होता है। इसके प्रयोग से नींद अच्छी आती है। शारीरिक तौर पर हमारे शरीर का कोर्टिसोल लेवल कम करने का यह कार्य करता है, जिसके चलते प्राकृतिक तौर पर टेस्टोस्टेरोन लेवल बढ़ता हुआ दिखाई देता है। वहीं मधुमेह के रोगियों के लिए भी अश्वगंधा का प्रयोग बहुत ही अधिक लाभदायक रहता है। यह मैंने अपने बहुत से अनुभव में पाया है।
अगला घटक द्रव्य है गोखरू, जो आपको 10 भाग की मात्रा में लेना है। दरअसल इस नुस्खे में गोखरू का प्रयोग करने के पीछे जो प्रमुख कारण है वो है शिलाजीत और अश्वगंधा के प्रयोग करने के चलते उत्पन्न होने वाली जो अतिरिक्त ऊष्मा है उसको उचित तौर पर शरीर से निष्कासित करने का यह कार्य बहुत ही अच्छी प्रकार से करता है। अर्थात इस नुस्खे को किसी भी मौसम में प्रयोग करने योग्य गोखरू इसे बनाता है। साथ ही साथ गोखरू का प्रयोग मूत्र व संस्थान से जुड़ी हर प्रकार की समस्या व कमजोरी को दूर करने का कार्य करता है। पेशाब खुलकर आता है, पेशाब में होने वाली जलन या फिर किसी प्रकार के इन्फेक्शन की समस्या को बड़ी ही आसानी से दूर करने का कार्य करता है। और बहुत से लोग दावा करते हैं कि गोखरू के प्रयोग से टेस्टोस्टेरोन लेवल में वृद्धि होती है, परंतु बहुत से आधुनिक रिसर्च में पाया गया कि गोखरू के प्रयोग से टेस्टोस्टेरोन लेवल नहीं बल्कि डीएचटी लेवल बढ़ता है, जिसके चलते हमारी काम इच्छा में वृद्धि होती है। वहीं मधुमेह के रोगियों के लिए यह काफ़ी अच्छी औषधि है, क्योंकि आमतौर पर मधुमेह के रोगियों में मूत्र व संस्थान से जुड़ी समस्याएं व कमजोरी आमतौर पर पाई ही जाती हैं। और इसके अलावा दोस्तों जो अगला घटक द्रव्य है वो है बसंत कुसुमाकर रस। यह आपको एक भाग की मात्रा में लेना है और यह पूर्णतः ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो इसे छोड़ भी सकते हैं, कोई अधिक आवश्यकता आपको नहीं है। परंतु यदि आप मधुमेह से पीड़ित हैं, मधुमेह के रोगी हैं, तो विशेष तौर पर मैं कहना चाहूँगा कि प्रयास करें इसे सम्मिलित करने का। अवश्य थोड़ी महँगी औषधि है, परंतु बहुत ही अच्छा लाभ आपको प्राप्त होता हुआ दिखाई देगा। प्रवाल पिष्टी, मोती पिष्टी, अभ्रक भस्म, स्वर्ण भस्म, चांदी की भस्म, लोहा भस्म, नाग भस्म, बंग भस्म, रस सिंदूर जैसी औषधियों से निर्मित होने वाला बसंत कुसुमाकर रस हमारे शरीर में रक्त संचरण को सुधारने का कार्य करता है, शरीर के हर अंग को बल प्रदान करने का कार्य करता है, जिसके चलते ना केवल हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता में वृद्धि होती है बल्कि हमारी टेस्टोस्टेरोन लेवल को भी यह बढ़ाने का कार्य करता है। दरअसल टेस्टोस्टेरोन को आप हैप्पी हार्मोन भी कह सकते हैं। इस कारण हमारे मन को भी यह प्रफुल्लित रखने में हमारी सहायता करता है और सबसे विशेष बात, हमारे जननांगों में रक्त संचरण को सुधारने का, उन्हें बढ़ाने का यह कार्य करता है, जिसके चलते पुरुषों में पाए जाने वाली सामान्य और विशेष कमजोरी, चाहे वो मधुमेह के चलते उत्पन्न हुई हो या फिर अन्य किसी कारण के चलते ही क्यों ना उत्पन्न हुई हो, उसमें यह लाभ पहुंचाता है। इन सब के अलावा हमारे शरीर के अन्य महत्वपूर्ण अंगों को भी बल या प्रदान करने का कार्य करता है। चलिए दोस्तों, अब मैं आप सभी की सुविधा के लिए एक बार इस नुस्खे को दोहरा देता हूँ। इसके लिए आपको आवश्यकता होगी शिलाजीत दो भाग की मात्रा में, अश्वगंधा चूर्ण 20 भाग की मात्रा में, गोखरू चूर्ण 10 भाग की मात्रा में, और अगर कोई साधन संपन्न व्यक्ति है तो बसंत कुसुमाकर निश्चित तौर पर एक भाग की मात्रा में मिलाना विशेष लाभदायी रहता है। इन सबको खूब अच्छी प्रकार से घोटकर तीन से पाँच ग्राम की मात्रा में सुबह शाम भोजन के पश्चात दूध या फिर शहद के साथ प्रयोग करना पर्याप्त रहता है लाभ प्राप्ति हेतु। वहीं जहां तक बात है सावधानियों की, तो कुल मिलाकर सुरक्षित या औषधि है, परंतु अगर कोई हाई बीपी का पेशेंट है या फिर आ, किडनी से जुड़ी किसी प्रकार की किसी को बीमारी है या फिर अन्य कोई गंभीर बीमारी से कोई रोगी जूझ रहा है तो उसे बिना चिकित्सक, आयुर्वेदिक चिकित्सक के मार्गदर्शन के आगे नहीं बढ़ना चाहिए। इस बात की मैं आपको विशेष सावधानी बरतने की सलाह दूंगा। तो आशा करता हूं आपको मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सुझाव अपने सवाल मुझे नीचे कमेंट के माध्यम से बताइए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी आगे चाहता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।